मैम, next month मेरे exams हैं, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, मैं पढ़ना तो चाहता हूँ, पर focus नहीं हो रहा कुछ एक question को करने बैठो, तीन आवज लग जाते हैं, उसको finish करते करते, और जब कुछ revise करो, तो याद नहीं यह सरफ एक student की कहानी नहीं है, अभी जितने भी students हैं, जिनको next month exam face करना है, उन सभी का यही हाल है, पर इस दर, anxiety और fear को हम कैसे overcome करके, हमारे पास जितने बचे हुए दिन हैं, उनको हम utilize करके, जादा से जादा score कर सकते हैं, यानि इन दिनों को हम कैसे manage कर सकते हैं, इस वीडि Hello friends, I'm Sonam, I hope you all are doing great, तो अभी जादातर students के next month याने मार्च महीने में exams आने वाले हैं, और सभी बड़े tension में हैं, specially जो 10th और 12th के students हैं, उनका जो tension level है, वो तो एकदब next level पर है, हाला कि इस बात का कोई justification नहीं है, कि आपने साल भर क्यों नहीं पढ़ा, क्योंकि हम साल भर ज दिनों में पढ़ते हैं, उनमें जमीन आसमान का फर्क है, बड़ बाइगान, बी बाइगान, अभी जो टाइम जा चुका है, उसको डिसकस करके, रिग्रेट करने का कोई फायदा ने, अभी हमारे पास जो दिन है, उनको अगर हम सही तरीके से मैनेज करें, याने टाइम मै और टैंथ बोर एक्जाम में भी, तो हम इस वीडियो में यही देखने वाले हैं, कि हम यह दिनों को कैसे, याने जो हमारे बचे वे दिन हैं, उनको कैसे सही तरीके से मैनेज कर सकते हैं, पूरे साल बर का जो टाइम टेबल होता है, और जो जो बचे वे दिन है, इनका जो कोचिंग, स्लीपिंग आवर्स, प्लेइंग, फिर हमारे बस 10 आवर्स बचे, फिर दो दो घंटे पढ़ेंगे हर सब्जेक्ट तो हो जाएगा, नो, इस रॉंग अप्रोच, अभी आपको सही तरीके से स्मार्ट तरीके से स्ट्रेटजी बनानी हैं, और टाइम को मैनेज कर पढ़ाई करनी है, आपके कोर्स की इंफरमेशन आपके पास है, आपका टाइम टेबल, एक्जाम का टाइम टेबल है, वो आपके पास है, आपके जो वीक सबजेक्ट हैं, उनकी इंफरमेशन आपके पास है, जो आपके स्ट्रॉंग सबजेक्ट हैं, उनकी इंफरमेशन आ करेंगे अगर हम वाइस बात करें तो सबसे पहला जो तिप है आपके ताइम मैंश्मेंट का वह है ताइम कैलकुलेशन आपके एक्जाम का टाइम टेबल आपके पास है अब आपको क्या करना है अभी आज की बात से जब यह वीडियो देख रहे हैं उसके बात से आपका जो उनके बीच में आपके पास कितने दिन है आपको वह कैलकुलेट करना है वह कैलकुलेट करके आप अराउंड आराउंड आवर्स जैसे आपके आप 10 डेज अगर सब्सक्राइब आपके पास 35 डेज हैं और यानि अगर आपके मार्च 5 और 7 अग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं तो आपके बास अराउं 30 प्लस यानि 35 अराउंड डेज हैं और अगर आप हर दिन 10 घंटे भी पढ़ने हैं तो आपके बास 350 घंटे हैं यह राइट तो आपको यह दिखना है कि आपको कितने आवर्स किस सब्जेक्ट को अलोड करने हैं अगर हम इतना मेगा कैलकुलेशन न करें तो आपको यह डिसाइट करना है कि आपके जो दिन में अगर दस आवर पढ़ रहे हो अभी तो कितने आवर्स आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट को देने हैं और क्या-क्या कैसे पढ़ना है नमबर तू एनलाइज यह टाइम टेबल अभी आप सभी लोगों के पास अगर एग्जाम होना है हिंदी का और उसमें अगर 9 देज का गैप है तो अभी कि जो क्रूशल 30 देज हैं उनमें आपको हिंदी कम पढ़ने की ज़रुरत है क्योंकि ऐसा ना हो कि अभी आप हिंदी को टाइम वेस्ट करें हिंदी पढ़ने में और केमिस्टी में आपके 2 ड विके से अपना टाइम टीबिल में कि कितने गैप्स हैं और जो आपका जो. थ испीक से पांच दिन का टाइम तो आप काउंन करिया। क्योंकि जो फस्ट एम ऑधिलिर जा से मैthmेटिक se आपके जो syllabus है उसके साब से कुछ chapters पर जादा marks allotted रहते हैं as compared to other chapters यानि ऐसा fix होता है कि chapter 6 से for example 3 marks का आना है बर जो 10th chapter है उसमें 10 marks का आना है तो आपको क्या करना है जिस chapter से जादा marks आने है जादा marks का portion आना है वो chapters आपको अभी जादा focus करने है as I said do smart work not hard work ऐसा ना हो कि जिस chapter से आप सरफ 2 marks का objective आना है और उसको आप 2 दन से किये जा रहे हैं किये जा रहे हैं और जब 10th जिसमें से 10 marks का आना है वो जब आप chapter करने का time आये तो आपके पास time ही ना बचे बहुत intelligently आप previous years के paper से या जो आपके बास syllabus होगा उसमें से आप जो जादा marks कवर हो रहे हैं जिस chapter से वो chapter आपको पहले करना है और जो कम का है वो आप बाद में करेंगे यह कितने marks किस chapter को allotted है यह आपको online जो blueprint से रहते हैं जो आपके या फिर जो आपका official website है जो आपके MP board की या CBC board की वहां से भी आपको मिल जाएगा या फिर जो previous papers है उनसे भी आपको information मिल जाएगी सो आपको पता करिए और जादा marks जो केरी हो रहे हैं जिस chapter में आप वो chapter को focus करिए number four make small goals and achieve them हमारा जो previous video था how to achieve 90% marks in 30 days में भी मैंने आपको यह बोला था कि small goals को बनाएए उनको achieve करिए जैसे का आप 2 गंडे पढ़ रहे हैं तो उसमें आप यह डिसाइड कर लीजे कि मुझे यह set paper यह set paper finish करना है या 10 question है important वो finish करना है ऐसे में आप focus रहते हैं और यह time management की सबसे important practice है जिसको toppers भी follow करते हैं So make small goals and achieve them इससे आप focus diversion से बचे रहते हैं और आपके time का बहुत सही use हो पाता है Number 5 take mini breaks after an hour of study अब आपको लगता होगा यह कैसा tip है हम हर घंटे में अगर 5-5 minute का break लेने लगे तो हम कैसे पढ़ेंगे but you heard it right मैं exactly यही कहा अगर आपको focus diversion का problem है यहने आपको focus जादा देर तक एक चीज पर नहीं टिका रहता तो आप focus बने रहने के लिए आपको क्या करना है जैसे अगर आप 1 गंटे में 55 minutes की आप study कर रहे हैं तो आप 5 minute का break ले सकते हैं उस break में आपको कोई भी gadgets या टीवी या मोबाइल पर नहीं जाना है क्योंकि यह चीज़े बहुत time taking है आपको पता भी नहीं चलेगा तो आपको वह 5 minute में कुछ physical activity करनी है या फिर आप बाहर फ्रेशन अप हो लिए मूद हो लिया कुल ना के anything anything just make sure कि आप TV और मोबाइल और friends के साथ ना रहें इन 5 minute के break में आप छोटे चोटे ब्रेक लेंगे अगर एक घंटे के study के बाद या 55 minute के study के बाद तो ऐसे में आपको focus बना रहता है यह भी एक time management trick है number six make flexible time table yes flexible time table यानि ऐसा time table जिसको आप follow कर पाओ आप याद रखिए कि आप 24 hours यानि 24 hours का जो दिन है उसमें आप 18 hours नहीं पढ़ेंगे because you are not Rajnistan so ऐसा time table मत बनाए एक चली मैं एक demo time table आपको बता देती हूँ जैसे अगर आप सुबे 6 बजे उठे तो सारे 6 बजे से लेकर 6 से सारे 6 आपने fresh and up होने के लिए time लिया 6.30 exactly आप पढ़ने बैठे 8.30 तक आपने पढ़ लिया तो घंटे आपने अच्छे से पढ़ाई कि दन सारे 8 बजे आप उठे 9 बजे तक आपने अपना breakfast वगरा के लिए time लिया फिर आप suppose सवा 9 बजे तक पढ़ने बैठे 9.15 पर पढ़ने बैठे 11.15 तक आपने 2 घंटे फिर से पढ़ा सवा 11 के बाद आप 11.45 तक आपने bath वगरा के लिए break ले लिया फिर suppose 12 बजे से लेकर 2 बजे तक आपने पढ़ लिया फिर 2 बजे से लेकर 3.30 बजे तक इतनी बटवभी से बात है कि आप इतना पढ़के ठक जाते हैं तो देर घंटे का आप rest ले सकते हैं मोबाइल नहीं operate करना है तो suppose आप 3.30 बजे आप उठे नीम से फिर चार बजे आप पढ़ने बैठे चार से छे आपने फिर से पढ़ लिया ठीक है दो घंटे की पढ़ाई हो गई फिर शिक्सों क्लॉप पे आपने टी ब्रेक ले लिया फिर 6.30 से आप पढ़ने बैठे एं नौ बजे आप पढ़ने बैठे ठीक है फिर से अपना खाना होना खाके डिनर लेके सारे नौ के बाद आपको फिर से देर घंटा जो भी आपके जो की नोट्स हैं या इंपॉर्टन फॉर्मलाज वगयरा हैं वो सारी चीज़ आपने पढ़ ली फिर 11 सारे 11 बारा आप अप पढ़ पाएंगे बड़ फिर भी यह टाइम टेबल मेरे अकॉर्डिंग है आपकी जो कोचिंग आवज है अगर आप स्कूल अभी भी जा रहे हैं तो वो टाइंग कॉट आफ करके भी आप मैनेज कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात यह टाइम में जो जो दो गंटे का मैं अब किया था उसको उसावर में आपको क्या पढ़ाई करनी है वह अपको फुद दिसाइड करना है क्योंकि आपके वीग न ही बोल सकती हूं कि मॉनिंग आफ में फिर आप फिजिक्स पढगा मैं है क्योंकि हो सकता है आपका केमेस्ट्री वीख है आप खुद डिसाइड करो कि आपको किस आवर में किस सब्जेट को कितना अलॉट करना है प्रिवियस यर के पेपर करेंगे तो आपके लगबग 75-80% सिक्योर हो ही जाएंगे सो इस तरीके से आप सही तरीके से टाइम को मैनेज करके अपना बहुत कम टाइम में भी बहुत जाज़ अचीव कर सकते हैं सो स्टे काम एंड स्टेडी हाड यह स्टेफ चार दिन हैं जो आपको पढ़ाई करनी है अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए पढ़ाई करिए इसके बात का जितना भी सारा टाइम है यह 60 डेज के बात का वो तो आपी का टाइम है मस्ती मजे और एंजॉइमेंट के लिए यकीन मानिए आप कर सकते हैं पढ़ाई कोई इतनी भी बड़ी बात नहीं है अगर आप थोड़ा फोकस के साथ करेंगे तो पास तो आप हो ही जाहेंगे पर हमें तो टॉप करना है हमेशा याद रखिए अगर आप नहीं तो फिर कौन अगर अभी नहीं तो फिर कब टाइम है फ्रेंग्स पर लिजे आप इस वीडियो से आपने रिलेट किया और आपको कुछ ने कुछ ताइम मैनिश्मेंट में हल्प जरूर मिलेगी अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर भी करदें अपने सोशल मीडियों पर और share करनी के लिए ऐसा जरूरी नहीं है कि आप भी एक student हो हो सकता है कि आपका एक share आपके around कुछ जो भी student हैं जो अगले महीने exam paste करने वाले हैं उनको help मिल पाए आपका like, share मुझे encourage करता है कि मैं और अच्छे videos बना पाऊं in future और आप सभी कि जितनी हो सके उतनी help कर पाऊं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजे क्योंकि information center एक ऐसा hub है जहां पर आपको हमेशा कुछ ने कुछ informative और knowledgeable ही सीखने के लिए मिलता है और जरूरी नहीं कि वह education related हो या फिर यहां पर multi fields में आपको कुछ ने कुछ research well research जानकारी दी जाती है जो कही में कहीं जीवन में आपको काम ज़रूर आएगी so information center को subscribe करें वीडियो को like करें share करें और अगर आपके कोई doubts है तो मुझे से आप नीचे comment section में पूछ सकते हैं हो सकता है मैं आपके कुछ help कर पाऊं so मिलते हैं हमार अगली वीडियो में with another very interesting topic see you in the next video bye bye thanks for watching